नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्राइवेट कंपनियों में चालीस हज़ार रुपये वेतन वाले पचहत्तर प्रतिशत पद स्थानीय युवाओं के लिए आरक्षित। झारखंड में स्थापित निजी कंपनियों में स्थानीय युवाओं के लिए आरक्षण की एक बार फिर पहल हुई है। बता दें, चालीस हज़ार रुपये तक वेतन वाले पचहत्तर फीसदी पद स्थानीय युवक युवतियों के लिए आरक्षित होंगे। श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने विधानसभा में मंगलवार को विपक्ष के हंगामे के बीच झारखंड राज्य के स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 पर गठित प्रवर समिति की रिपोर्ट पेश कर दी है। यह विधेयक पिछले बजट सत्र के दौरान पास नहीं हो पाया था। बता दें, अब गुरुवार को पास होने पर यह विधेयक कानून बनेगा। स्कूल के रसोइयों ने कहा, मेरे घर का चूल्हा नहीं जला तो सरकार भी नहीं चलेगी। उचित मजदूरी की मांग को लेकर मिड डे मील कर्मियों ने झारखंड विधानसभा के समक्ष धरना दिया। बता दें, एक्टू से संबद्ध झारखंड विद्यालय रसोई संघ के बैनर तले लगभग एक हज़ार से अधिक महिलाओं ने इस धरने में भाग लिया। इस मौके पर all India scheme workers federation के राष्ट्रीय अध्यक्ष शशि यादव ने कहा कि बढ़ती महंगाई ने रसोइयों का जीना हराम कर दिया है। घर और विद्यालय दोनों को चूल्हे पर आफत पैदा हो गई है। महंगाई और मूल्य वृद्धि पर नियंत्रण नहीं होने की बात कहना सरकार की नाकामी के सबूत हैं। बता दें, मिड डे मील का निजीकरण और एनजीओकरण नहीं होने देंगे, कंपनी राज का डटकर मुकाबला करेंगे। अपनी मांगों को लेकर सड़क पर उतरे आदिवासी महिला पुरुष। संयुक्त आदिवासी सामाजिक संगठन की ओर से झारखंड के विभिन्न चौक चौराहे पर अपनी मांग को लेकर मानव श्रृंखला बनाया। इस दौरान बारिश के बावजूद हाथों में तख्ती लिए सड़क किनारे खड़े आदिवासी महिला पुरुष घंटे डटे रहे। बता दें, संयुक्त आदिवासी सामाजिक संगठन ने झारखंड में निवास करने वाले सभी आदिवासियों को सीएनटी एक्ट के तहत थाना क्षेत्र की बाध्यता खत्म करने की मांग की। वहीं जाति प्रमाण पत्र बनाने के दौरान आने वाली परेशानियों को दूर करने के अलावा शिक्षा नियोजन, छात्रवृत्ति एवं अन्य आवेदन के दौरान अलग अलग समय पर आवेदन से अलग अलग सीओ, एसडीओ, डीसी आदि का प्रमाण पत्र मांग को खत्म कर एक समय पर बनाए गए प्रमाण पत्र को आजीवन मान्य करने की मांग की। 8 सितंबर को बीजेपी का झारखंड विधानसभा घेराव। झारखंड में मानसून सत्र के बीच बीजेपी ने बुधवार 8 सितंबर को विधानसभा घेराव का ऐलान किया है। बता दें, पार्टी नेताओं ने हेमंत सरकार पर लोकतंत्र विरोधी और मुस्लिम तुष्टिकरण का आरोप लगाया है। विधानसभा घेराव को लेकर पूरे राज्य से काफ़ी संख्या में बीजेपी कार्यकर्ताओं को विधानसभा चलने का आह्वान किया गया है। इस संबंध में रांची सांसद संजय सेठ ने कहा कि रोजगार, विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य और कानून व्यवस्था के नाम पर राज्य की हेमंत सरकार ने जनता के साथ मजाक किया है। जिन मुद्दों और घोषणाओं के दम पर राज्य में कांग्रेस, जेएमएम और राजद की सरकार बनी, वह सभी घोषणाएं धरातल पर उतर नहीं रहे हैं। राज्य में क्राइम का ग्राफ लगातार बढ़ रहा है।
विधानसभा में नमाज पढ़ने के लिए कमरा आवंटित का मामला पहुंचा हाईकोर्ट। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में सरकार की ओर से नमाज पढ़ने के लिए अलग कमरा आवंटित करने का मामला अब हाई कोर्ट पहुंच गया है। बता दें, रांची के भैरव सिंह ने झारखंड हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल कर राज्य सरकार के इस आदेश को चुनौती दी है। उन्होंने इस आदेश को तत्काल रद्द करने की मांग की है। गढ़वा में एक लाख दस हजार लोग अब भी निरक्षर। झारखंड के गढ़वा जिले में साल 2018 से साक्षरता कार्यक्रम बंद है। इस वजह से इस अभियान से जुड़े प्रखंड कार्यक्रम प्रबंधक और प्रेरक आदि बेरोजगार हो गए हैं। अब वे साक्षरता कार्यक्रम शुरू होने की आशा छोड़ दूसरे काम धंधे में लग गए हैं। इससे गढ़वा जिला के सभी लोगों को साक्षर बनाने का अभियान बीच में ही अटक गया है। किसानों को लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य देने के लिए कानून बनाए सरकार। भारतीय किसान संघ ने केंद्र सरकार से देश के किसानों को लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य दिए जाने के लिए सख्त कानून बनाने की मांग की है। इससे संबंधित मांगों को लेकर पिछले माह 11 अगस्त को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ज्ञापन सौंपा गया था, परंतु अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। इसलिए संगठन ने बुधवार 8 सितंबर को देश के सभी जिला मुख्यालय पर धरना प्रदर्शन कर ज्ञापन सौंपने का निर्णय लिया है। डमरू बजाते विधानसभा पहुंचे बीजेपी विधायक। बाबा बैद्यनाथ मंदिर खोलने की मांग को लेकर मंगलवार को भाजपा विधायक नारायण दास डमरू बजाते विधानसभा पहुंचे। सरकार की ओर से मंदिर खोलने संबंधित आदेश नहीं जारी होने को लेकर भाजपा विधायक के विरोध का यह अनोखा अंदाज आकर्षण का केंद्र रहा। बता दें, भाजपा विधायक नारायण दास ने सदन की कार्रवाई शुरू होने से पहले मीडिया से बातचीत में कहा कि देवघर नटराज की नगरी है, यहाँ महादेव वास करते हैं। यह सिर्फ देवघर के लिए ही आस्था का केंद्र नहीं है, बल्कि पूरे देश के लिए आस्था का केंद्र है। बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर को खोलने की मांग वाली याचिका पर जल्द सुनवाई से सुप्रीम कोर्ट का इनकार। झारखंड में बाबा बैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग मंदिर को फिर से खोलने की मांग वाली याचिका पर जल्द सुनवाई से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया है। मंगलवार को सुप्रीम कोर्ट में इससे संबंधित याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने यह फैसला दिया है। बता दें, राज्य के मंदिरों को खोलने को लेकर लगातार मांग उठती रही है। मुख्यमंत्री Hemant Soren से झारखंड विधानसभा स्थित कक्ष में राज्य के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री बादल के नेतृत्व में कांग्रेसी विधायकों के एक प्रतिनिधिमंडल ने सोमवार को मुलाकात की और उनसे राज्य के प्रमुख मंदिरों को खोलने की मांग रखी है। झारखंड में चौदह नए केस मिले हैं, जिसमें से रांची से सिर्फ दस, पूर्वी सिंहभूम से एक, बोकारो से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक, साहिबगंज से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ उनतीस है। भारत में अड़तीस हज़ार एक सौ तीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख चौरासी हज़ार छः सौ नौ है।
झारखंड में एक्टिव केस रांची छिहत्तर, पूर्वी सिंहभूम नौ, हजारीबाग एक, बोकारो एक, धनबाद चार, रामगढ़ जीरो, पश्चिमी सिंहभूम दस, Koderma zero, Palamu zero, Deoghar zero, Gumla zero, Giridih zero, Latehar एक, खूंटी जीरो, सरायकेला खरसावां तीन, सिमडेगा एक, गढ़वा दो, लोहरदगा दो, चतरा पाँच, गोड्डा जीरो, जामताड़ा नौ, साहिबगंज पाँच, दुमका जीरो, पाकुड़ में जीरो मरीज एक्टिव हैं। पेंशन की दोहरी नीति न्याय उचित नहीं, शिक्षक संघ। झारखंड प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ के बैनर तले शिक्षकों ने अपनी मांगों को लेकर मंगलवार को विधानसभा के समक्ष मैदान में धरना दिया। बता दें 2002 में एक ही विज्ञापन से नियुक्त शिक्षक पेंशन की दोहरी नीति के खिलाफ धरने पर थे। उनका कहना था कि पेंशन की दोहरी नीति न्यायोचित नहीं है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष शैलेंद्र सुमन एवं महासचिव प्रेम प्रसाद राणा ने कहा कि 2002 के विज्ञापन के तहत 10,000 से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति की गई थी। इसमें करीब 1800 अभ्यर्थियों के दस्तावेज गलत पाए जाने के कारण नियुक्ति नहीं हुई। विधानसभा में भाजपा ने नियोजन नीति रद्द करने की मांग की। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में मंगलवार को विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी के सदस्यों ने नियोजन नीति का जमकर विरोध किया। भाजपा विधायकों का कहना था कि नियोजन नीति रद्द किया जाए। उल्लेखनीय है कि राज्य सरकार ने पाँच अगस्त को नियोजन नीति जारी की थी। इसमें झारखंड की बारह क्षेत्रीय और जनजातीय भाषाओं को चिन्हित कर स्वीकृति दी गई, जबकि अंगिका, मगही, भोजपुरी और मैथिली सहित अन्य भाषाओं को दरकिनार कर दिया गया है। केंद्रीय जांच एजेंसी एनआईए ने एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए सीपीआई के उन्नीस नक्सलियों के खिलाफ जांच करने के बाद कोर्ट में आरोप पत्र दायर किया है। एनआईए के अधिकारी के मुताबिक झारखंड स्थित लॉन्जी फॉरेस्ट आईडी मामले में तकलीफ के दौरान इन उन्नीस नक्सलियों के नाम सामने आए थे। हालांकि इन उन्नीस आरोपियों में से चार आरोपियों को अब तक गिरफ्तार किया जा चुका है। इसके बाद रांची एनआईए की टीम इस मामले की जांच कर रही थी। जांच के बाद रांची स्थित विशेष अदालत में इस सिलसिले में आरोप पत्र दायर किया गया है। झारखंड विधानसभा में छियालीस सौ चौरासी करोड़ का प्रथम अनुपूरक बजट पारित। झारखंड विधानसभा मंगलवार को सदन ने प्रथम अनुपूरक बजट और सतत संबंधी विनियोग विधेयक को ध्वनि मत से पारित कर दिया गया। भोजनावकाश के बाद भाजपा माले के विधायक विनोद सिंह ने अपना कटौती प्रस्ताव पेश करते हुए चर्चा की शुरुआत की। चर्चा के दौरान भाजपा के सभी विधायक सदन के बीच में आकर शोरगुल करने लगे और नारेबाजी भी की। इस दौरान भाजपा विधायक काफ़ी देर तक हंगामा करते रहे। चर्चा में कांग्रेस के विधायक के इरफान अंसारी, झारखंड मुक्ति मोर्चा से सुदिव्य कुमार ने भाग लिया।
झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर कोरोना से मौत को लेकर दिशा निर्देश जारी किया होता तो सही पता चलता। मंगलवार को रांची में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि अगर आईसीएमआर ने इस संबंध में दिशा निर्देश जारी किए होते तो मौत के सही कारणों का पता चल जाता। अपने पूर्व के बयान के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि मैं इनकार नहीं कर रहा, देश में ऑक्सीजन की कमी से लाखों लोग मारे गए हैं। झारखंड में चार सौ उनासी पदों पर भर्ती। रांची, बोकारो, धनबाद, हजारीबाग सहित झारखंड के सभी जिलों में खाली पड़े पदों को भरने के लिए वैकेंसी निकाली है। यह vacancy department of school education and literacy के द्वारा निकाली गई है। इच्छुक उम्मीदवार प्रकाशित नोटिफिकेशन को पढ़े और अपनी योग्यता के अनुसार आवेदन की प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा करें। बता दें, आवेदन J E P C dot Jharkhand dot G O V dot in पर जाकर नोटिफिकेशन को पढ़े और दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार आवेदन करें। ऑक्सीजन की कमी से नहीं हुई राज्य में किसी की मौत। झारखंड विधानसभा मानसून सत्र के तीसरे दिन हेमंत सरकार ने सदन को बताया कि कोरोना काल के दौरान ऑक्सीजन की कमी से किसी की मौत नहीं हुई है। चंदन कियारी के बीजेपी विधायक अमर कुमार बाउरी द्वारा सदन में पूछे गए अल्प सूचित प्रश्न पर सरकार ने जवाब दिया। वहीं सरकार ने बताया कि कोरोना की पहली और दूसरी लहर में अब तक इक्यावन सौ तैंतीस लोगों की मौत हुई है, लेकिन ऑक्सीजन की कमी से किसी की मौत नहीं हुई है। मंदिर खोलने पर सरकार निर्णय नहीं लेती है तो होगा महाजुटान। छिन्नमस्तिका मंदिर खोलने को लेकर पिछले दिनों भाजपा युवा नेता राजीव जायसवाल ने सरकार को पंद्रह दिनों का अल्टीमेटम दिया था, जो बुधवार को पूरा होने को है। साथ ही झारखंड सरकार के द्वारा बुधवार को ही आपदा प्रबंधन की बैठक आहूत की गई है। बता दें, मंदिर का पट खोलने को लेकर मंगलवार को भाजपा रामगढ़ विधायक के युवा नेता राजीव जायसवाल मां छिन्नमस्तिका दरबार पहुंचे और यहां के पंडा समाज, दुकानदार और अन्य लोगों से मुलाकात किया। रांची में सात खाद विक्रेताओं का लाइसेंस रद्द। रांची जिला में ई पॉस मशीन के जरिए उर्वरक की बिक्री नहीं करने वाले लाइसेंसी दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई है। बता दें, रांची के उपायुक्त के निर्देश पर रांची जिला कृषि कार्यालय की ओर से ऐसे सात खुदरा खाद विक्रेताओं के लाइसेंस रद्द किए गए, जो ई पॉस मशीन रहते हुए भी इसका प्रयोग किसानों को खाद बेचने में नहीं कर रहे थे। मैट्रिक की सप्लीमेंट्री परीक्षा शुरू। मैट्रिक की सप्लीमेंट्री और कंपार्टमेंटल परीक्षा मंगलवार से शुरू हो गई है। बता दें, पहले दिन दो पालियों में हिंदी ए, हिंदी बी व अंग्रेजी और गणित व विज्ञान विषय की परीक्षाएं हुई। इसमें करीब चौदह हजार परीक्षार्थी शामिल हुए। मैट्रिक की इस परीक्षा में नौ सौ बानवे छात्र छात्रा ऐसे हैं जो पहली बार मैट्रिक दे रहे हैं।
एनएच तैंतीस पर डबल डेकर बनेगा फ्लाईओवर। एनएच तैंतीस पर प्रस्तावित फ्लाईओवर दो तला अर्थात डबल डेकर होगा। बता दें दोनों तल पर छः छः लेन की सड़कें होंगी। इसमें तीन तीन जाने और इतने ही आने के लिए लेन होंगे। फ्लाईओवर की इस प्रस्तावित डिजाइन को केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने मंजूरी दे दी। बता दें नई दिल्ली में मंगलवार को गडकरी के साथ सांसद विद्युत वरण महतो की विस्तृत बैठक हुई। मुख्यमंत्री के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने उद्घाटन और शिलान्यास कार्यक्रम में निमंत्रण नहीं मिलने से नाराज भवनाथपुर विधायक भानु प्रताप शाही ने मंगलवार को विधानसभा मानसून सत्र में स्पीकर के पास नाराजगी दर्ज कराई। साथ ही मुख्यमंत्री Hemant Soren और ऊर्जा विभाग के अधिकारियों सहित अन्य के खिलाफ विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव दिया। बुड्डू अनुमंडल स्थापना दिवस पर सीएम हेमंत। झारखंड के रांची जिले के बुड्डू अनुमंडल की स्थापना 7 सितंबर 2003 को पूर्व मंत्री व स्थानीय विधायक रहे रमेश सिंह मुंडा के प्रयास से झारखंड के तत्कालीन मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा ने की थी। तत्कालीन मंत्री सुखदेव महतो, लालचंद महतो, रामजी लाल शारदा एवं सांसद कड़िया मुंडा की उपस्थिति में अनुमंडल की नींव रखी गई थी। पिछले कई दशकों से चली आ रही मांग पर राज्य सरकार ने यह सौगात जनता को दिया था, लेकिन 18 वर्ष पूरे होने के बाद भी पूर्व मंत्री रहे रमेश सिंह मुंडा के सपने अधूरे हैं। रामगढ़ से मांडू बीडीओ विनय पैंतालीस हजार घूस लेते गिरफ्तार। एंटी करप्शन ब्यूरो हजारीबाग की टीम ने मंगलवार को झारखंड के रामगढ़ जिले के मांडू बीडीओ विनय कुमार को प्रखंड परिसर स्थित उनके आवास से रिश्वत लेते गिरफ्तार कर लिया। वे पूर्व मुखिया से मुर्गी सेट के नाम पर पैंतालीस हजार रुपये रिश्वत ले रहे थे। इसी दौरान एसीबी की टीम ने बीडीओ को रंगे हाथे गिरफ्तार कर लिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.